बाढ़ में जादुई मछली। राखीगढ़ नाम के एक गांव में ब्रिजेश का गरीब परिवार रहता था। ब्रिजेश अपनी पत्नी और दो बच्चों के साथ रहता था। वो गांव के जमींदार के तालाब की मछलियों की रखवाली करता था। ब्रिजेश अपने परिवार को खुशहाल और सुविधाजनक जिंदगी देने की पूरी कोशिश करता था। उनके घर की आर्थिक स्थिति सामान्य चल रही थी। गांव में बरसात का मौसम आ चुका था। वर्षा अपने चरम सीमा पर विद्यमान थी। वर्षा के कारण कुछ समय से खेती बाड़ी का काम रुका हुआ था। गांव की नदियां और तालाब पानी से भर चुके थे। ये लीजिए, गरम चाय पी लीजिए, इससे आपकी तबीयत को थोड़ा आराम मिलेगा।
अच्छा हुआ जो तुम गरम गरम चाय ले आई। गुड्डू और पिंकी सो गए क्या?
हाँ, गुड्डू और पिंकी तो सो गए, लेकिन मुझे लगता है इतनी बरसात में हमारे घर की छप्पर टूट जाएगी। अभी छप्पर से इतना पानी गिर रहा है।
ठीक है, बस आज रात गुजार लो, कल सुबह छप्पर भी ठीक कर दूंगा। बारिश तो कुछ पल के लिए भी नहीं रुक रही है, बारिश में भीगते हुए ही छप्पर ठीक करना होगा।
उस रात गायत्री ब्रिजेश की बातों को सुनकर मन में हौसला लिए बेफिक्र सो जाती है। लेकिन गायत्री की आधी रात को अचानक आंख खुलती है तो वो देखती है कि उसके पूरे घर में पानी भर गया है। वो जल्दी जल्दी बच्चों और ब्रिजेश को उठाती है। गुड्डू, पिंकी, अजय उठिए, देखिए पूरे घर में पानी भर गया है, लगता है बाहर बाढ़ आई हुई है। उसके बाद ब्रिजेश दरवाज़ा खोलकर घर के बाहर का नज़ारा देखता है। उसे दूर दूर तक केवल पानी ही नज़र आ रहा था और गांव के सभी लोग अपना अपना सामान अपने सर पर लिए इधर से उधर भाग रहे थे।
ब्रजेश भाई, जल्द ही गांव में भयानक बाढ़ आने वाली है, जितना जल्दी हो सके इस गांव को छोड़ दो।
ये सुनते ही ब्रिजेश हड़बड़ाया हुआ गायत्री से कहता है।
गायत्री, तुम बच्चों का ध्यान रखना, मैं जल्द ही एक नाव लेकर आता हूँ।
ऐसा कह के ब्रिजेश नाव लेने चला जाता है और गायत्री अपने दोनों बच्चों को गोदी में उठाकर घर का छोटा मोटा ज़रूरत का सामान अपने साथ बांध रही थी। गुड्डू और पिंकी रो रहे थे। धीरे धीरे गांव के आधे से ज़्यादा लोग गांव छोड़कर जा चुके थे और पानी का बहाव बढ़ता जा रहा था, लेकिन ब्रिजेश का कोई अता पता नहीं था। बहुत देर तक ब्रिजेश घर नहीं आया। गायत्री का मन घबरा रहा था। तभी गांव में बाढ़ का पानी और बढ़ने लगा। गांव के काफ़ी सारे लोग बाढ़ में डूब जाते हैं। गायत्री अपने दोनों बच्चों के लिए बाढ़ के पानी का सामना कर रही थी। बहुत देर के संघर्ष के बाद पानी का बहाव कम हुआ, लेकिन उनके घर में अभी पानी तालाब की तरह बह रहा था। गायत्री गुड्डी और पिंकी को लिए एक लकड़ी के पलंग पर बैठी हुई थी।
माँ, पिताजी कहाँ हैं? पिताजी अभी तक नहीं आए।
मुझे भूख लग रही है माँ।
रो मत गुड्डू और पिंकी, पापा जल्द ही नाव लेकर लौटते होंगे। जब पापा आ जाएंगे तब हम साथ मिलकर खाना खाएंगे। गायत्री अपने बच्चों को हौसला दे रही थी, लेकिन गायत्री के मन में बुरे बुरे ख्याल आ रहे थे। पिंकी के पापा अभी तक घर नहीं लौटे हैं। इस बाढ़ ने पूरा गांव तहस नहस कर दिया है। ऊपर वाला ना करे कि कोई अनहोनी हो गई हो। गायत्री अपने बच्चों का पेट भरती भी तो कैसे, चारों ओर तो बस पानी ही पानी था। जमीन अब चलने लायक ना बची, इसलिए पूरी रात गायत्री और उसके बच्चों ने अपने घर के अंदर पानी के ऊपर एक लकड़ी के पलंग पर ही गुजारी।
माँ, भूख से पेट में दर्द हो रहा है।
तभी गायत्री को पानी में कुछ हलचल होती नजर आती है। कुछ देर बाद गायत्री देखती है कि पानी में मछलियाँ तैर रही थी। बाढ़ की वजह से तालाब की सारी मछलियाँ बाहर आ गई हैं। गायत्री कुछ मछलियों को पकड़कर उस लकड़ी के पलंग को तैरते हुए रसोई घर में ले जाती है और जैसे तैसे कर कर गैस पर मछलियाँ पका देती है और अपने बच्चों को खिला देती है। गायत्री मन ही मन सोचती है, अगर जमींदार जी के तालाब की मछलियाँ हमारे घर में तैरकर नहीं आती तो मेरे बच्चे तो भूखे मर जाते। पता नहीं गुड्डू के पिताजी कहाँ होंगे, किस हाल में होंगे, होंगे भी या नहीं। ऐसे ही 2 दिन बीत जाते हैं। 2 दिन बाद बाढ़ का पानी अब गांव से बाहर जा चुका था। गायत्री का पूरा घर तहस नहस हो चुका था। जमीन पर कुछ मरी हुई मछलियां नजर आ रही थी, लेकिन एक मछली ऐसी भी थी जो पानी के बिना ही जिंदा थी। गायत्री वो देखकर बहुत हैरान हो जाती है। इसलिए गायत्री एक बाल्टी में पानी भरकर उस जीवित मछली को बाल्टी में डाल देती है। एक हफ्ते तक गायत्री और उसके बच्चे घर में पड़ी हुई सभी मछलियों को खाकर ही अपना गुजारा करते हैं। साथ ही गायत्री अपने बच्चों के मन में पिता के वापस लौट आने का भरोसा कायम रखती है। एक हफ्ते बाद जब बची हुई सारी मछलियां खत्म हो जाती है। हमारा पेट पालने वाले का कोई अता पता नहीं है, मछलियों का ही सहारा था, अब मछलियां भी खत्म हो गई है। थोड़ी देर में पिंकी और गुड्डू को भी भूख लग जाएगी। और थोड़ी ही देर बाद पिंकी और गुड्डू माँ से खाना मांगने लगते हैं। अपने बच्चों की भूख को देखकर गायत्री अपने घर से बाहर जाती है। सभी दुकानें और बाजार उजड़े हुए थे। तभी उसे एक दुकान में सूखी ब्रेड नजर आती है। गायत्री सूखी ब्रेड ले जाकर अपने बच्चों को पानी में डुबा डुबा कर खिला देती है। उस समय तो वो अपने बच्चों का पेट भर देती है, लेकिन आगे के लिए उसके मन में चिंता होने लगती है।
जैसे जैसे दिन बीत रहे हैं वैसे वैसे जीना मुश्किल हो रहा है। गांव भी ना रहा, गांव में कुछ ही लोग बचे हैं, ना काम का पता है ना ही खाने का। मुझे लगता है अब मुझे इस आखिरी बची हुई मछली को भी पकाना होगा। ऐसा कहकर गायत्री रात के समय आखिरी बची मछली को बाल्टी से बाहर निकालती है। माफ़ करना मछली, मैं तुमसे तुम्हारी ज़िंदगी तो छीनना नहीं चाहती, क्योंकि तुम ही एक ऐसी आखिरी मछली हो जो बिना पानी के जिंदा थी। मुझे लगा तुम्हारे अंदर जीने की चाह है, इसलिए मैंने तुम्हें अब तक जीवित रखा, लेकिन अपने बच्चों का पेट भरने के लिए मुझे तुम्हारा ही सहारा लेना होगा। ये कहती हुई गायत्री उस मछली में चाकू घुसा देती है। मछली में चाकू पड़ते ही वो मछली एक देवी का रूप ले लेती है। गायत्री एक देवी को देखकर अपना सर झुका लेती है। पुत्री, तुमने मुझे हजारों साल पुराने श्राप से मुक्त किया है, तुम्हारा बहुत बहुत धन्यवाद। मैं तुम्हारे घर में कब से प्रतीक्षा कर रही थी कि तुम मुझे कब श्राप मुक्त करोगी, लेकिन तुम तो मुझे काट ही नहीं रही थी। पर आज पता चला कि तुमने मुझे अब तक जिंदा क्यों रखा था, क्योंकि तुम बहुत दयालु हो। तुम मछली जैसी जीवों पर भी अपनी ममता बिखेरती हो। हे देवी, मैं आपके दर्शन पाकर धन्य हुई। कहो पुत्री, क्या चाहिए? बस मुझे मेरा सुहाग दोबारा लौटा दो देवी माँ। मैं आपसे यही दुआ करती हूँ कि मेरे पति जहाँ भी है सही सलामत हो। तुम चाहती तो इस समय मुझसे धन दौलत की कामना कर सकती थी, पर तुमने मुझसे अपने पति के वापस आने की प्रार्थना की। मैं बहुत प्रसन्न हुई। तुम्हारा पति भी घर लौट आएगा। आज से तुम्हारी एक नई जिंदगी शुरू होगी। तथास्तु। इतना कहकर देवी गायब हो जाती है। देवी के गायब होते ही गायत्री के घर के दरवाजे पर दस्तक होती है। गायत्री दरवाज़ा खोलकर देखती है तो बाहर ब्रिजेश खड़ा था। ब्रिजेश को देखकर गायत्री की खुशी का ठिकाना ही न रहा। आप कहाँ थे इतने दिनों से? बाढ़ में हमें अकेला छोड़कर कहाँ चले गए थे?
मैं क्या करता गायत्री, मैं नाव लेने के लिए गांव के मछुआरों के पास गया था, लेकिन कुछ पुलिसकर्मी जल्दबाजी में लोगों को नाव से दूसरे गांव पहुंचा रहे थे। मैंने उनसे बहुत प्रार्थना की कि मुझे वापस आने दो, लेकिन उन्होंने मुझे ज़बरदस्ती नाव में बिठा दिया। लेकिन मुझे तुम्हारी और बच्चे की चिंता थी, इसलिए मैं नाव से कूद गया। नाव से कूदने के बाद मैं तैरकर दोबारा तुम्हारे पास नहीं आ पाया। मैं काफ़ी दिनों से बेहोश था। जब मुझे होश आया तो मुझे तुम्हारी और बच्चों की याद आई और मैं यहाँ आ पहुँचा।
मुझे आपकी बहुत चिंता हो रही थी। आपने इतने दिनों से कुछ खाया भी नहीं होगा।
गुड्डू और पिंकी भी अपने पापा को देखकर बहुत खुश थे। ब्रिजेश अपने दोनों बच्चों पर बहुत प्यार दिखाता है। घर में जो भी रूखा सूखा था गायत्री अपने पति को खिला देती है। कुछ देर बाद दरवाजे पर दोबारा से दस्तक होती है। गायत्री देखती है कि दरवाजे पर दो लोग सूट बूट में खड़े थे।
हमें पता है कि गांव में भारी तबाही हुई है, इसलिए हमारी कंपनी इस गांव के बचे हुए होनहार लोगों को हमारी मल्टीनेशनल कंपनी में जॉब ऑफर करना चाहती है।
ब्रिजेश इस बात के लिए तैयार हो जाता है। उसके बाद कंपनी वाले ब्रिजेश का इंटरव्यू लेते हैं। ब्रिजेश इंटरव्यू में अच्छे से पास हो जाता है, इसलिए ब्रिजेश को मल्टीनेशनल कंपनी में एक अच्छे पोस्ट की जॉब मिल जाती है। कंपनी ब्रिजेश और उसके परिवार को शहर बुला लेती है और शहर में ही उन्हें रहने के लिए घर देती है। शहर में ब्रिजेश और गायत्री के दोनों बच्चे अच्छे स्कूल में पढ़ रहे थे। उनकी ज़िंदगी अब पहले से बेहतर हो चुकी थी। धन्य हो jadui machhli देवी माँ की, उनकी वजह से ही आज हमारी ज़िंदगी इतनी अच्छी हो पाई है। तभी गायत्री के सामने देवी प्रकट होकर कहती है, मैंने तो बस तुम्हारे पति को घर आने का रास्ता दिखाया। तुम्हारी इतनी अच्छी ज़िंदगी तुम्हारे पति की काबिलियत की वजह से है। गायत्री देवी माँ को हाथ जोड़कर प्रणाम करती है। तो दोस्तों, कैसी लगी आपको हमारी ये कहानी, हमें नीचे कमेंट करके बताएं और इसे अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। और हाँ दोस्तों, अगर आपने अब तक हमारे चैनल kittu tv को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से नीचे लाल बटन दबाकर सब्सक्राइब कर ले, ताकि आपको ऐसे ही और नई मज़ेदार Kahaniya देखने को मिल सके। धन्यवाद।